हेलो एवरीवन, जय हिंद। यदि आप भूतपूर्व सैनिक एक सर्विसमैन है तो आपका स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। इस वीडियो में फ्रेंड्स आपको OROP-2 से रिलेटेड काफ़ी इंपॉर्टेंट जानकारी देने वाला हूँ, लेकिन उससे पहले यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, साथ ही साथ बेल का आइकन को दबा दीजिए फ्रेंड्स। साथ ही में फ्रेंड्स आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में WhatsApp Group का लिंक मिल जाएगा, उसे जाके आप ज्वाइन कर लीजिए। उससे फ़ायदा ये होगा कि आपको जॉब की नोटिफिकेशन तुरंत मिलेगी। तो आइए देखते हैं क्या है न्यूज़। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, एक्स सर्विसमैन वेलफेयर के द्वारा department of ex serviceman welfare, ministry of defence and government of India के द्वारा यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन जारी की गई है। आप यहाँ पर आप देख सकते हैं डीए, जी हाँ, आपने बहुत समय से इंतजार था कि जो हमारा बढ़ा हुआ डीए है वो कब रिलीज किया जाएगा। तो यहाँ पर आप फुल डिटेल में आप देख सकते हैं आपको कब से आपको डीए यहाँ पर मिलने वाला है। DA increase, DA date confirm हो गया है। Dearness allowance of the central government employee can be increase by three percent. यहाँ पर आप देख सकते हैं तीन परसेंट से आपका जो है डीए यहाँ पर बढ़ने वाला है। और साथ ही साथ आपको कब मिलने वाला है, जनवरी इकतीस तारीख को। जी हाँ, जनवरी इकतीस तारीख तक आपका जो है डीए का जो बढ़ा हुआ पैसा है वो आपको अपने खाते में देखने को मिलने वाला है, जो कि तीन परसेंट से यहाँ पर बढ़ने वाला है। उसके अलावा बात की जाए, यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर एक टेबल जारी किया गया है, जिसमें आपको बता दूं कि पहले जो टेबल जारी किया गया था उसमें सूबेदार के बारे में कोई भी चर्चा नहीं की गई थी, लेकिन इस टेबल में आप देख सकते हैं सूबेदार रैंक का यहाँ पर बात कही गई है। उनतीस साल की सेल जो है आपका जॉब किया होना चाहिए और आपका कितना यहाँ पर पैसा बन रहा है लमसम यहाँ पर बताया गया है। आपको बता दूं कि ये कोई ऑफिशियल टेबल नहीं है, लेकिन ये जो टेबल है लगभग लगभग जो है मिलता जुलता टेबल रहने वाला है। तो आप देख सकते हैं लगभग आपका इतना पैसा यहाँ पर देखने को मिलेगा। साथ ही साथ अन्य रैंक के बारे में भी यहाँ पर बताया गया है, सिपाही, नायक सभी के बारे में यहाँ पर दिया गया है फ्रेंड्स। और आपको जो है जुलाई 2022 यानी आपको कब तक मिलेगा, तो कम से कम जो है आपको 31 दिसंबर तक का जो है पेमेंट आपको यहाँ पर देखने को एरियर मिलने वाला है। उसके अलावा यहाँ पर बात की जाए, यदि आपकी बेटी है और आप उसकी शादी कर रहे हैं तो आपको यहाँ पर बहुत ही अच्छी खबर यहाँ निकल कर के आ रही है। जितने भी पूर्व सैनिक हैं जिनकी बेटियाँ हैं उनको जो है अब जो है पचास हज़ार का आर्थिक मदद देने जा रही है। कौन देने जा रही है फ्रेंड्स, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं केंद्र सैनिक बोर्ड। जी हाँ, केंद्र सैनिक बोर्ड जो है अब आपको जो है पचास हज़ार तक की आर्थिक मदद यहाँ पर देगा बेटियों की शादी करने के लिए। तो आपको यदि इसकी ज़रूरत है तो अपने नज़दीकी केंद्र सैनिक बोर्ड में जाकर के या जिला सैनिक बोर्ड में जाकर के आप वहाँ इसकी इंक्वायरी कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं वन रैंक वन पेंशन जो है आपको पता ही है कि चार किस्तों में मिलने वाला है। उसके अलावा फ्रेंड्स यदि आप सीएचडी कार्ड का इस्तेमाल करते हैं तो अब आपको रिन्यूअल कराने की कोई ज़रूरत नहीं है। और साथ ही साथ यदि आप सीएचडी कार्ड का भी इस्तेमाल करते हैं तो अब आपको एक महीने नहीं, एक प्लस एक यानी दो महीने का राशन एक ही महीने में मिल जाएगा। यानी यदि आप जनवरी में जाते हैं तो आपको जनवरी का राशन मिलेगा उसके साथ आप चाहे तो फरवरी का भी अपना कोटा जनवरी में ट्रांसफ़र करके दोनों महीने का एक साथ आप ले सकते हैं, यानी आपको बार बार सीएसडी जाने की ज़रूरत अब नहीं पड़ने वाली है। उस।